नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे प्रार्थना पत्र लिखना। जैसे कि हम लोगों को प्रार्थना पत्र लिखना आना चाहिए, सभी बच्चों को भी आना चाहिए। मान लीजिए कि हम स्कूल में पढ़ने नहीं जाना है और छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखना है तो कैसे लिखेंगे, चलिए हम आज लोग सीखते हैं। तो लिखने के लिए सबसे पहले एक हेडिंग बनाना होगा। मान लीजिए ये आवश्यक कार्य पे लिखना है या बीमारी के लिए लिखना है या शादी पे, तो चलिए आवश्यक कार्य के लिए हम लोग सीखते हैं आज। तो हेडिंग में लिखेंगे सबसे ऊपर आवश्यक कार्य के लिए प्रार्थना पत्र। इतना लिखने के बाद में नेक्स्ट हेडिंग पे चले आएंगे, नए लाइन पर सेवा में कामा लगाकर थोड़ा सा वो लाइन छोड़ देंगे, नए लाइन से फिर लिखेंगे। अब यहाँ मान लीजिए कि प्रधानाचार्य को हमने प्रार्थना पत्र लिखा है, यदि आपको प्रधानाचार्य को लिखना है तो लिखिए, या तो वहाँ <laughs> कक्षा अध्यापक डाल दीजिए, ये आपके ऊपर निर्भर है। फिर इसके बाद आप अपने विद्यालय का नाम लिख लेंगे। चलिए मैं अपने <laughs> विद्यालय का नाम लिख लेता हूँ। हमारे विद्यालय का नाम है एस आर डी टी शिक्षा निकेतन अमडोहवा गोंडा। अब आपका विद्यालय का जो नाम होगा वो नाम डाल लेंगे और स्थान का नाम लिख लेंगे, कहाँ पर किस जगह है। इतना लिखने के बाद में आप हेडिंग बनाएंगे नया विषय। अब विषय में आपको लिखना होगा क्या, मान लीजिए कि हम छुट्टी के लिए लिखे हैं तो यहाँ हमने विषय बना लिया दो दिन छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र। यदि आपको बीमारी के लिए लेना होता तो यहाँ भी डाल देते बीमारी के लिए प्रार्थना पत्र। चलिए फिर इसके बाद नए लाइन पर चलेंगे, महोदय, यहाँ लिखेंगे महोदय, कामा लगाकर छोड़ देंगे वो लाइन। फिर नेक्स्ट नए लाइन से लिखेंगे सबने निवेदन है कि मेरे घर पर अति आवश्यक कार्य होने के कारण या पड़ जाने के कारण दिनांक, जैसे दो दिन के लिए छुट्टी लेना है तो वहाँ अपना दिनांक दिखा दो। जैसे दो दिन <laughs> लेना है तो पंद्रह तीन दो हज़ार चौबीस से सोलह तीन चौबीस, ये दो दिन पूर्व हो गया। यदि ऐसे ही चार दिन का छुट्टी लेना होता तो ऐसे चार दिन यहाँ दिखा दिया जाता। तक विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, इतना लिखने के बाद में, और <laughs> इसको आप बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन घुमाने फिराने से कोई मतलब है नहीं, आप सीधा सीधा लिख दीजिए तो उसका अर्थ निकल जाए। और एप्लीकेशन में बहुत ज़्यादा आप चढ़ा बढ़ा कर नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि आजकल पढ़ना कौन चाहता है, इसलिए हमने इस एप्लीकेशन को बहुत छोटे में ही लिख दिया है। इतना लिखने के बाद मैं लिख दिया कि मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, अतः मुझे दो दिन छुट्टी देने की कृपा करें। और इसको बड़ा भी करके लिखा जा सकता था, लेकिन लिखने से कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि कोई पढ़ना चाहता नहीं है। मेन मेन हेडिंग लिख दीजिए, स्पष्ट हो, बस वही एप्लीकेशन सही है।
इधर हम क्या करेंगे कि बाएं तरफ दिनांक डाल देंगे और दाहिने साइड में आप लिख देंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य। अगर लड़का है तो शिष्य लिखेगा, अगर लड़कियां हैं उनको एप्लीकेशन लिखना है तो शिष्या लिखेंगी। फिर नाम, अपना नाम लिख देंगे, सेक्शन भी डाल सकते हैं और अपना क्लास डाल देंगे। इतना डालने के बाद में आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगा। आप अपने स्कूल में अपने सर को दे सकते हैं छुट्टी के लिए। और मैं आशा करता हूँ कि एप्लीकेशन प्रार्थना पत्र के माध्यम से आपको सीख मिलेगा और आप भी इसी तरह लिखना सीखेंगे। अगर कहीं इसमें त्रुटि होगा तो उसके लिए कमेंट में ज़रूर लिखना, मैं सुधार करूँगा। और <coughs> अच्छा लगे तो इसको शेयर ज़रूर करना। जय हिंद, जय भारत।